Welcome friends in healths rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे डाइट के बारे में, हाई ब्लड प्रेशर पेशेंट को क्या डाइट लेनी चाहिए। यदि हम बात करें हाई ब्लड प्रेशर होता क्या है, तो उसको आप पहले ब्लड प्रेशर को समझिए। जो हमारा जो ब्लड प्रेशर होता है सिस्टोलिक और डायस्टोलिक होता है। सिस्टोलिक जो होता है 120 और डायस्टोलिक 80, ये जो होता है इसके बीच में होना चाहिए। ये है तो नॉर्मल होता है। यदि शुरुआत में लेवल बढ़ता है तो ये जो हो सकता है सिस्टोलिक जो हो सकता है 121 से लेकर 130 के बीच में, और डायस्टोलिक जो है वो लगभग 80 तक ही होना चाहिए। अब जो हाइपरटेंशन की जो स्टेज होती है, स्टेज वन और टू, उसमें क्या होगा, ये जो होगा सिस्टोलिक आपका 130 से लेकर 140 के बीच में रहेगा और जो आपका डायस्टोलिक प्रेशर है वो लगभग 80 से लेकर 90 के बीच में रहेगा। ये जो होता है एलिवेटेड होता है और इस दौरान आपके डॉक्टर से यदि आप कंसल्ट करेंगे तो आपके डॉक्टर आपकी मेडिसिन शुरू कर देंगे। उसके अलावा यदि आपका लेवल मेडिसिन के बाद भी जो होता है नहीं कंट्रोल होता है और फर्दर आगे बढ़ता है तो आपको इसके लिए जो होता है आपके डॉक्टर से फर्दर कंसल्ट करना पड़ेगा और इसका आपको उपचार तुरंत करवाना पड़ेगा, क्योंकि ये खतरनाक हो सकता है। क्योंकि यदि इसको कंट्रोल नहीं किया जाए तो इसकी वजह से आपको स्ट्रोक की बीमारी हो सकती है, आपकी आंखों की रोशनी जा सकती है, हार्ट अटैक है, हार्ट फेलियर, सेक्सुअल डिसफंक्शन या किडनी से संबंधित बीमारियां आपको हो सकती हैं। सो, अब यदि हम बात करें इसको आप कैसे इनिशियली डायग्नोज कर सकते हैं, तो उसके लिए आप अपना ब्लड प्रेशर मैनेज कर सकते हैं और उसका कारण जानने के लिए आप टेस्ट करवा सकते हैं, जैसे कि लिपिड प्रोफाइल टेस्ट, जिसमें पता चलेगा कि आपका जो कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा है कि नहीं है। उसके अलावा आपकी लीवर और किडनी को भी आपको पता करना चाहिए कि इसका असर तो नहीं हुआ। साथ में यूरिन एग्जामिनेशन टेस्ट, तो ये आपको टेस्ट करवाते रहना चाहिए। उसके अलावा H B A one C test या ग्लूकोज फास्टिंग और पीपी टेस्ट भी आप करवा सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को हाइपरटेंशन के साथ साथ में डायबिटीज़ की बीमारी होने के भी चांसेस होते हैं। अब यदि बात करें कि आप उसके लिए क्या लेंगे, यदि आपका ब्लड प्रेशर हाई है तो उसको कैसे कंट्रोल करेंगे, उसके लिए क्या खाएंगे, तो जो सस्ती चीज़ें होती पहले मैं आपको वो बताता हूँ। तो सस्ते में सबसे पहले है जो विटामिन सी से रिलेटेड जो फ्रूट्स होते हैं उनको आपको लेना चाहिए, जैसे कि आप ले सकते हैं सेब है, उसके अलावा अनार है, अंगूर है, लीची है, ऐसी खट्टी चीज़ें आपको जो है वो खानी चाहिए। इससे क्या होगा कि आपके शरीर में जो कोलेस्ट्रॉल का लेवल, एलडीएल का लेवल है, वो ये उसको नॉर्मल करने में मदद करेंगे। उसके अलावा आप सभी के घर में ज़्यादातर नींबू वगैरह होते हैं, तो नींबू जो होता है, नींबू है, उसके अलावा संतरा है, इनमें क्या होता है ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की क्षमता होती है। साथ साथ में यदि इसका आप जूस वगैरह पीते हैं, पानी के साथ पीते हैं, तो इससे भी ब्लड प्रेशर आपका कंट्रोल रह सकता है। तो आप रोज़ाना एक गिलास नींबू पानी या ऑरेंज जूस वगैरह पी सकते हैं। यदि आपके लिए बेस्ट होगा, आप जो नींबू पानी है रात को सोने से पहले एक गिलास पी कर रहे हैं, तो इससे क्या होगा, दिन भर आपने जो खाया होगा उसको लेवल को कंट्रोल करने में ये मदद करेगा, आपका जो फैट है लेवल उसको कंट्रोल करने में मदद करेगा।
उसके अलावा जैसे आपके यहाँ पर अगर मिलता है, जैसे कि बेरीज़ हैं या उसके अलावा चेरीज़ वगैरह हैं या बेर वगैरह हैं या जामुन वगैरह हैं, तो ये भी आप ले सकते हैं। इससे भी आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। यदि आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपको जो विटामिन सी है आपको ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यदि आप विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा ले लेंगे तो इससे आपका पेट भी ख़राब हो सकता है। तो, तो विटामिन सी की जो रिकमेंडेड डोज होती है मैन के लिए 90 mg होती है पर डे और वीमेन के लिए 75 mg। तो आपको इससे ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए। इससे क्या यदि आप ज़्यादा लेंगे तो इससे क्या होगा, आपका पेट खराब हो सकता है। अब दूसरी हम चीज़ें बात करते हैं, दूसरी कौन सी चीज़ें होती हैं घर में मौजूद जो आ, कंट्रोल कर सकती हैं, तो उसके लिए फाइबर से संबंधित जिनके अंदर रेशा होता है वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। अब रेशा किस में होता है और कितना चाहिए होता है, तो रेशा जो होता है लगभग अगर हम फाइबर की बात मात्रा की बात करें तो लगभग आपको मेल और फीमेल को लगभग 30 से लेकर 38 जो ग्राम होता है फाइबर डेली रिक्वायरमेंट होती है रेशे। ये क्या करते हैं, आपका फैट के लेवल को तथा दूसरी अन्य बीमारियों में भी मदद करते हैं, फैट के लेवल को कंट्रोल रखते हैं, जिससे आपका जो होता है कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ता नहीं है। अब ये कहाँ कहाँ मिलता है, तो यदि हम बात करें ये जो होता है दालों में मिलता है, जैसे कि मसूर की दाल है, राजमा है, बहुत सारी चीज़ें उसमें पाया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किसमें कितनी क्वांटिटी में कितना फाइबर हो सकता है, अकॉर्डिंगली आप जो है ले सकते हैं। उसके अलावा यदि हम बात करें कि फ्रूट्स वगैरह में भी काफ़ी अधिक मात्रा में फाइबर होता है, तो आपको कितना खाना आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके अलावा दालों में दालों में काफ़ी अधिक मात्रा में फाइबर होता है। दाल, फलीदार सब्जियां में पोषक तत्व के साथ साथ में ये क्या करते हैं, फाइबर के लेवल को मेंटेन करते हैं तथा जो ब्लड सर्कुलेशन में भी मदद करते हैं। उसके अलावा जो है आप जैसे सब्जियों में यदि हम बात करें तो आप सब्जियों में कोई भी सब्जी खा सकते हैं, हरी पत्तेदार सब्जियां। बट एक बात बताएं कि यहाँ पर जो कद्दू का जो बीज होता है वो जो होता है ब्लड प्रेशर के रोगियों के लिए काफ़ी फ़ायदा होता है। तो आप 8 से 10 कद्दू के बीज वगैरह रोज़ाना जो उसका छिक्कल निकाल के उसको भी खा सकते हैं, यह भी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। आ, उसके अलावा जैसे कि सब्जियों में पालक होता है, पालक में काफ़ी अधिक मात्रा में पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम होता है, साथ साथ में ये रेशा भी हो। उसके अलावा जो गाजर होती है, गाजर में बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं, जैसे कि फेलोन फेनोलिक कंपाउंड होते हैं, जो आपके क्या करते हैं, ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में मदद करते हैं। आ, उसके अलावा आप पिस्ता वगैरह लगभग 7 से 8 पिस्ता रोज़ाना खा सकते हैं। और पिस्ता में भी ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में बहुत सारे इसमें प्राकृतिक गुण होते हैं। आ, उसके अलावा यदि हम बात करें दूध की, तो आप जो है लो फैट मिल्क ले सकते हैं, दही वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट आपको ये ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। चीज़ वगैरह आपको कम ही इस्तेमाल करना है या नहीं इस्तेमाल करना है। तो आप डेयरी प्रोडक्ट्स में आप दूध ले सकते हैं लो फैट का, उसके अलावा दही ले सकते हैं, उसके अलावा पनीर वगैरह का आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
उसके अलावा यदि आप जो नॉनवेज वगैरह खाते हैं या फ़िश वगैरह खाते हैं तो आप जो फैटी फ़िश वगैरह होती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा, जो आपका एचडीएल कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ेगा और जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। साथ साथ में आपको ये ध्यान रखना है कि आपको अपना जो ब्लड प्रेशर है वो मॉनिटर करते रहना है, जिससे आपका ब्लड प्रेशर हाई ना हो जाए और अकॉर्डिंगली आप उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेते रहें। इसके लिए आप अपने जनरल फिजिशियन से डिस्कस कर सकते हैं। सो उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.